दुनिया का सबसे महंगा लिक्विड आंसू होता है, जिसमें एक प्रतिशत पानी और 99 परसेंट फीलिंग होती है। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में। और आपकी राशि के अनुसार लक्ष्मी मंत्र कौन सा जपें जिससे आपकी कामना पूरी हो सके, इस विशेष एपिसोड में बता रहा हूं। दीपों का पर्व आनंद उल्लास का पर्व है दीपावली। नववर्ष की बेला है। अमावस्या की अंधेरी रात में झिलमिलाते दीपक सारे जग को प्रकाशित कर देते। उसी प्रकार वर्ष भर जो कष्ट मिले हैं, जो विपदाएं मिली है, जो आपदाएं मिली है, उनसे बुझे हुए चेहरों पर फिर एक बार खुशी, आशा की किरण लिए आए ये दीपावली, यही हमारी कामना है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार प्रत्येक मनुष्य का नाम किसी न किसी राशि से होता है। राशि समय सूचक एक माप है जिसका संबंध चंद्रमा और नक्षत्र की गति से जुड़ा हुआ होता है। रश्मि विज्ञान की मान्यता है कि प्रत्येक राशि और उससे संबंध नक्षत्र तथा चंद्र गति का प्रभाव व्यक्ति पर अवश्य पड़ता है और यह प्रभाव राशियों की भिन्नता के आधार पर अनेक रूपों में प्रकट होता है। बच्चे के जन्म का समय जानकर ज्योतिषी लोग बता देते हैं कि बच्चे का जन्म किस राशि, किस नक्षत्र में हुआ है तथा उसके जीवन में इन सब का क्या प्रभाव पड़ेगा। यह एक स्वयं अनुभव करने वाली बात है। हर राशि का व्यक्ति कुछ विशेष और अलग-अलग प्रभाव वाला होता है। उसमें कुछ गुण भी होते हैं और कुछ दोष भी। लग्न, नक्षत्र, दिन आदि की स्थिति उस प्रभाव को अधिक बढ़ा देती है। व्यक्ति का मूल स्वभाव और राशि उसके भाग्य का निर्माण करने में बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। अब मैं सभी राशियों के लक्ष्मी मंत्र बता रहा हूं। अपनी राशि के आधार पर लक्ष्मी मंत्र का नियमित जाप करके कोई भी व्यक्ति अपने सौभाग्य की वृद्धि और ग्रह दोषों का निवारण कर सकता है। संपूर्ण रूप से ना सही, पर आंशिक रूप से तो जरूर इन मंत्रों के जाप से लाभ उठाया जा सकता है। इन लक्ष्मी मंत्रों के जप का कोई विशेष विधान नहीं है। सहज भाव से स्नान के पश्चात किसी भी शुभ पवित्र स्थान पर ऊन का आसन बिछा करके बैठ जाएं और दैनिक रूप में यथासंभव संख्या में इन मंत्रों का जाप करें। और दीपावली के दिन, धनतेरस से दीपावली के दिन जितना अधिक से अधिक हो सकता है इन मंत्रों का जाप करें। सबसे पहले मेष राशि का ओम एम क्लीम सौ, वृष राशि ओम एम क्लीम श्रीम। और ये मंत्र साइड में चल रहे हैं, साइड में स्ट्रिप जो है या साइड में बॉक्स है उसमें मंत्र दिखलाए जा रहे हैं, तो आप अपनी राशि का मंत्र नोट कर सकते हैं या अपने मोबाइल से फोटो खींच सकते हैं।
आइए अब बात करें मिथुन राशि की। ओम क्लीम एम सौ, ये बीज मंत्र है, ये ध्यान रखिएगा। एक एक मंत्र है, इसमें बहुत ज़्यादा ऊर्जा है, बहुत स्ट्रेंथ है और बहुत जल्दी ये आपको बहुत ज़्यादा वाइब्रेट भी करेंगे, अर्थात एक माला में ही आपको समझ आ जाएगा कि आपकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ रहा है। आइए अब बात करें कर्क राशि की। ओम एम क्लीम श्रीम। अब बात करते हैं सिंह राशि की। ओम ह्रीम श्रीम सौ। कन्या राशि, ओम श्रीम एम सौ। आइए अब बात करें तुला राशि की। ओम ह्रीम क्लीम श्रीम। वृश्चिक राशि का मंत्र ओम एम क्लीम सौ। फिर धनु राशि का मंत्र ओम ह्रीम क्लीम सौ। मकर राशि ओम एम क्लीम ह्रीम श्रीम सौ। और अब कुंभ राशि का मंत्र ओम ह्रीम एम क्लीम श्रीम। और अंत में मीन राशि का ओम ह्रीम क्लीम सौ। निश्चित रूप से इनका प्रभाव पड़ेगा, राशि के गुणों में वृद्धि होगी और जो दोष है या दुष्प्रभाव है वो शांत होगा। अर्थात गोचर वशात जो भी ग्रह पर दुष्प्रभाव होते हैं, राशि पर दुष्प्रभाव होते हैं, वो भी बीज मंत्रों के जाप से दुष्प्रभाव शांत हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में आपकी कामना भी पूरी होगी, धन की वृद्धि भी होगी, इनकम भी होगी और साथ ही साथ आपको नेगेटिविटी से भी राहत मिलेगी। तो एक ही मंत्र जाप से, बीज मंत्रों के जाप से कितना कुछ आप हासिल कर सकते हैं, ये मैंने आपको बतलाया। आज इस एपिसोड में बस इतना ही। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।